हेलो फ्रेंड्स, हम रीट में जो आगे की प्रोसेस आज हम पढ़ेंगे वो है समतली आकरतिया युनिट थर्ड में हमने पढ़ लिया था रेका और कॉन और से रेलेटेड हमने कॉशन्स भी कम्प्लीट कर लिये थे अब हम पढ़ेंगे समतली आकरतिया हम पूरे चेप्टर पढ़ेंगे अच्छे से आप चाहे तो अपने अनुसार नौट्स बना सकते हैं नहीं तो हम चेप्टर कम्प्लीट करके फिर शॉर्ट नौट्स क्रियेट करेंगे और कॉशन्स साथ साथ हम प्रैक्टिस करेंगे उसके बाद इंक्लूडिवली मालब कम्प्लीट हम उसके कॉशन्स सॉल करेंगे तो आईए पढ़ते हैं आज हम समतली आकरतियां यह देखिए कहीं तरह कि समतली आकरतियां आपको दिख रही है सर्कल, ओवल, ट्राइंगल, स्क्वाइर, ट्रैपेजियम, डायमन, रॉम्बॉस, पेरलोग्राम, रैक्टेंगल, पैंटागन, हेग्जागन, हेप्टागन, ओक्टागन, नोनगन, डेकागन तो यह आपको जो plan figure के उपर, यानि कि एक समतल प्रेष्ट के उपर आपको कुछ आकरतिया दिख रही है, तो वो तो कहलाती है समतल या आकरतिया, कुछ आकरतिया हम पढ़ते हैं, two dimensional, two way mirror, और कुछ पढ़ते हैं हम three way mirror, तो जो एक ही प्रेष्ट पर, x और y axis के according बन जाती है और समतल पिख या आकरतिया, तो उनको तो बोलते हैं हम three way mirror, या प्रेष्ट फिगर्ष्ट से खं़ते हैं वो बनती है तो उनको हम solid figures भी कहते हैं, उनकी उब्रीवे आकरती के कारण ऐसा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है, जैसे वो हमारे सामने ही उपस्तित हैं, जबकि ये ऐसा लगता है इन समतली आकरतियों को देखते हुए, कि जैसे इनको एक कागज के उपर चितरित किया गया है तो आपको समझ में आगया होगा कि एक समतली प्रेश्ट पर जब आकरतियां बनती है, X और Y एक्सिस के सापेक्ष में, तो वो तो होती हैं समतली आकरतियां, plan figures, उसके बाद अगर हम त्री विमी आकरतियों के बारे बात करें, तो X, Y के अलावा एक Z एक्सिस भी होती है, तो उनको बोलते हैं हम ठोस आकरतियां, solid figures, तो हमारे जो read syllabus के अंदर, unit third के अंदर पहला chapter जो हमने complete कर लिया, record, lines and angles, उसके बाद जो next chapter है, वो है समतली आकरतियां, आईए आगे देखते हैं, हम पढ़ेंगे इसके बारे में कुछ समतली आकरतियों की हमने definition देख लिए, हम अब इन समतली आकरतियों के अंदर कई तरह के बहु बुझ बनते हैं, उनको polygons बनते हैं, उनके बारे में हम देखते हैं, तीन या तीन से अधिक बुझाओं से मिलकर बनी बंद आकरति बहु बुझ कहलाती है, बहु बुझ दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है उतल ब तीन से अधिक बुझाओं से मिलकर बनी बंद आकरतियों, अब ये जितनी भी समतली आकरतियों हम देख रहे हैं, वो सब कैसी हैं, सरकल में भी हैं, एक दूसरे की और मुडिवी भी हैं, और बंद भी हैं, तो हम कह सकते हैं कि तीन या तीन से अधिक बुझाओं से मिलकर ब यदि बहुबुच का प्रते कोण 180 डिगरी से चोटा है अर्थात उसके सभी विकर्ण बहुबुच के अंदर इस्थित हो तो उसे तो कहते हैं उत्तल बहुबुच यानि कि उसको बोलते हैं convex polygons यदि बहुबुच का एक कोण 180 डिगरी से बड़ा हो तो उसे बोलते हैं आउ तह कोणों का योग हम कैसे मालूम करेंगे उसके लिए एक फोर्मला दे रखा है n-2 into 180 डिगरी यहां पर n जो इंडिकेट किया है वो है बुचाओं की संक्या बहुबुच की एक बढ़ाई गई बुचा और उसके सलंगन बुचा के मद्दे बना कोण बहिश कोण या बाहि यह कोण का योग सदेव कैसा होता है 360 डिगरी होता है तो आपको यह बात समझ में आयोगी कि बहुबुच क्या होता है तीन या तीन से अधिक बुचाओं से मिलकर जो बंद आकरती बनती है उसको तो कह रहे हैं बहुबुच और जो बहुबुच है वो दो प्रकार के पाए तो उसे बोलते हैं आउतल बहुबुच जो की जनरली बाहर प्रेजेंट होता है अब जितने भी अंदर बहुबुच के अंदर कोण बन रहे हैं जैसे कि कोई सा भी ट्राइंगल ले लिजिए या फिर स्क्वायर ले लिजिए रैक्टेंगल ले लिजिए कुछ भी ले बहुबुच जितने भी बहुबुच आपको पहले दिखाए तो यह सब यह हैं बहुबुच जैसे यह हो गया यह है यह है इसको ट्राइंगल है तो यह सब क्या हैं बहुबुच हैं तो जितने भी बहुबुच हैं उनके अंदर जो बन रहे हैं कोण उनको बोल रहे हैं अं जो एक formula दियावा है उसको आप note कर लें कि अंतह कोणों का योग कितना है n-2 into 180 degree जैसे कि हम एक निकाल के देखते हैं इसके अंदर triangle के लिए निकालते हैं n क्या है बुजाओं की संक्या है triangle में भुजाएं कितनी होती है 3 भुज में भुजाएं कितनी होती है 3 भुज यानि की 3 होती है तो 3 से 2 minus करेंगे into formula में रखेंगे 180 degree तो 3 minus 2 is equal to 1 into 180 degree यानि की इस के total अंतह योगों की जो योग है वो कितना आघा है के अंदर 180 डिगरी आ रहा है यानि कि triangle के तीनों कोडों के अंतह कोडों का योग कितना आता है 180 डिगरी से ठाए उसके अलावा वह हम और भी निकाल के देख सकते हैं इसके अंदर किंदा की यह यह triangle का निकाला था अब square का निकाल ले चाए parallel द्रैक्टेंगल का निकाल लो, किसी का भी निकाल लो इस formula की helps, हमें अंतरकॉन का योग जब भी निकालना है, तो हम इस formula का यूज़ करेंगे, तो अगर जैसे It'square, 4-2 into 180, 5-180 इंद्र is 160 जटने भी अंतरकॉन है square के अंदर उनका total addition या total जो योग है उसको किसकी equal रखना है 360 degree के equal रखना है तो ये तो था बहुबुज और इनका अंत्हकोणों का योग और इनके प्रकार आगे दिखते हैं चित्र में चित्र में A, B, B, C C, D और D, E A, B, B, C, C, D D, E, E, A ये 5 बुजाओं से मिलकर बनी बंद आकरती क्या है पंच बुजे जिसमें X तो क्या है ये X क्या है एक बाहिय कोण है बाहर की तरफ बन रहा है तो X क्या है बाहिय कोण है और X और Y एक अंतहकोण है इसके अंदर जो X है वो तो क्या है इसके अंदर बाहिय कोण है और वाई क्या है इसके अंदर अंतह कोण है तो हमें यह जो formula दिया वा था n-2 into 180 degree वो हम तरह-तरह के examples से solve कर सकते हैं जैसा कि हमने दो-दो example solve किये बागी पंच बुझ के लिए कितना हो सकता है शट बुझ के लिए कितना हो सकता है सब्त बुझ के लिए कितना हो सकता है यह आप भी निकल के देख सकते हैं तो इन सब को एक बार याद कर लीजिए और solve करने की कोशिश कीजिए उसके बाद आता है सम बहु बुझ अभी तक हम पढ़ रहे थे बहु बुझ, अब है ये सम बहु बुझ, आइसो पॉलिगन्स, यह है कि ऐसे बहु बुझ इसमें समस्त बुझाएं, वो समस्त कोण एक समान हो, तो उनको कहते हैं सम बहु बुझ, अगर जैसे त्रिबुझ की तीनों बुझाएं, माला उनके जो कोण हैं, वो समान है, तो उनको क्या बोलेंगे हम, सम बहु बुझ, यानि कि कोई सा भी एक ट्राइंगल दिया हुआ है आपके पास, उनके तीनों कोणों की जो वैल्यू है, वो किया है, इक्वल है, अब हमें पता है, इन तीनों को कोणों का कितना योग होता है, 180 डिग्र अब तीनों को इक्वल रखना है, यानि कि 60 divided by 3, 3, 6, 18, तो तीनों कोणों का योग 60, 60, 60, 60, यानि कि समान होगा, तो इसको बोलता है, सम बहु त्रिबुझ, आईए आगे देखते हैं, उसके बाद, इसी प्रकार, चार बुझाओं से बना चतुर बुझ, जिसमें चारों पुझाओं, वा चारों कोण समान होते हैं, वर्ग केलाता है, इसी प्रकार, पांच बुझाओं से बना बहु बुझ, जिसमें सभी बुझाओं, और सभी कोण समान होते हैं, सबी कौन समान होते हैं तो उसको क्या कहते हैं सम पंच बुझ कहलाता है तो इसी तरह हम कह सकते हैं कितने भी भुझ हो अगर उन्ट में सबी कौन समान होगे तो वो सम आगे जुड़ जायागा उसके तो सम बहु बुज का अगर प्रतेक बाहिय कोण हमें मालुम करना है तो उसके अंदर हम क्या करेंगे ये वाला फॉर्मला लगाएंगे उसके अंदर हम ये वाला फॉर्मला उसके अंदर लगाएंगे तो इसमें क्या कह रहा है यह कि सम बहु बुझ का प्रतेक बाहिय कोण 360 डिगरी बटावा बुझाओं की संग्या ठीक है उसके अलावा है सम बहु बुझ का प्रतेक अंतह कोण वो तो बाहिय कोण था यह अंतह कोण है इसका फॉर्मिला है N-2 into 180 upon बुझाओं की संग्या बस यह तीन फॉर्मिले आपको आज याद रखने है पहला तो क्या था N-2 into 180 उसके अंदर तो क्या था बहु बुझ के प्रतेक अंतह कोण की हमें योग निकालना था और इसके अंदर सम बाहु बुझ के प्रतेक बाहिय कोण और प्रतेक अंतह कोणों का योग हमें निकालना है तो यह तीन फॉर्मिले आपको याद रखने है अब इसके बाद नोट क्या दे रखा है अंतह कोण वा उसके संगत बाहिय कोणों का योग कितना है 180 डिग्री है उदारन दे रखा है जैसे आपको एक एक अग्जामपल के शुरू समझाया है एक सम बहु बुझ में बुझाओं की संख्या कितनी दे रखी है 15 तो हमें यहाँ पर क्या रख देना है 15 360 को 15 से डिवाइड कर देना है उसका प्रतेक अंतर कोण और बाहिय कोण ग्याद करना है तो पहले फोर्मले में यहाँ पर रख देना है 15 दूसरे में यहाँ पर रख देना है 15 उसके अलावा यहाँ पर वैल्यू पुझ करके हमें आंसर निकालना है पहला देरकाइस में सम बहुपुज का प्रतेक बाहियकोन, 360 upon बुजाओं की संख्या, 360 upon 15 is equal to, यह काटके इसने निकाला है 24 डिग्री, यानि कि choice डिग्री, और अंतहकोन और बाहियकोन दोनों का निकाला है तो 180 डिग्री निकला है, उके इसने वोलाया कि अंतहकोन और उसके निकाल देंगे, इसमें इस value को put करके, यह 180 minus 24 is equal to 156, इस तरह से हम questions solve कर सकते हैं, बहुपुज से related, तो तीन formula हमें याद रखने हैं, एक तो कौन सा किया है हमने इसके अंदर, इसके अंदर सबसे पहले तो हमने किया है, यहाँ पर अंतहकोनों का योग के अंदर, n minus 2 into 180, द प्रतेक बाहियकोन वाले के लिए तो 360 upon भुजाओं की संक्या, प्रतेक अंतहकोन में, n minus 2 into 180 upon भुजाओं की संक्या, यह तीन formula हमें contest दियाद कर लेने हैं, ताकि हम इन से related कोई भी question easily solve कर सके, तो आप चाहें तो notes अपने हिसाब से बनाएं, नहीं तो हम इस पूरी book को complete करक और इसके बाद हम notes बनाएंगे, okay, thank you, next video में हम मिलते हैं, और कहीं तरह की समतली आकरतियों के बारे में पढ़ेंगे, और उन से related questions भी करेंगे, thank you